सभी साईं भक्तों को Om Sai Ram. आपका दिन मंगलमय हो। अध्याय पचास को प्रारंभ करते हैं। काका साहेब दीक्षित, श्री हरि सीताराम उपनाम काका साहेब दीक्षित सन अठारह में वडनगर के नगर ब्राह्मण कुल में खंडवा में पैदा हुए थे। उनकी प्राथमिक शिक्षा शिक्षा खंडवा और हिंगणघाट में हुई। माध्यमिक शिक्षा नागपुर में उच्च श्रेणी में प्राप्त करने के बाद उन्होंने पहले विल्सन तथा बाद में एल्फिस्टन कॉलेज में अध्ययन किया। सन अठारह में उन्होंने विधि स्नातक और कानूनी सलाहकार की परीक्षाएँ उत्तीर्ण करी। फिर वह सरकारी सॉलिसिटर लिटिल एंड कंपनी में कार्य करने लगे। सन 1909 के पहले तो बाबा की कीर्ति उनके कानों तक नहीं पहुँची, परंतु इसके पश्चात वे शीघ्र ही बाबा के परम भक्त बन गए। जब वे लोनावला में निवास कर रहे थे तो उनकी अचानक भेंट अपने पुराने मित्र नाना साहेब चांदोरकर से हुई। दोनों ही इधर उधर की चर्चाओं में समय बिताते थे। काका साहेब ने बताया कि जब वे लंदन में थे तो रेलगाड़ी पर चढ़ते समय कैसे उनका पैर फिसला तथा कैसे उसमें चोट आई, इसका पूर्ण विवरण सुनाया। नाना साहेब ने उनसे कहा कि यदि तुम इस लंगड़ेपन तथा कष्ट से मुक्त होना चाहते हो तो मेरे सदगुरु की श्री Sai baba की शरण में जाओ। उन्होंने बाबा का पूरा पता बताकर उनसे कथन को दोहराया, मैं अपने भक्त को सात समुद्रों के पार से भी उसी प्रकार खींच लूँगा जिस प्रकार की एक चिड़िया को जिसका पैर रस्सी में बाँध बंधा हो खींचकर अपने पास लाया जाता है। उन्होंने यह भी स्पष्ट कर दिया कि यदि तुम बाबा के निजी जन ना हो तो तुम्हें उनके प्रति आकर्षण भी ना होगा और ना ही उनके दर्शन प्राप्त होंगे। काका साहेब को ये बातें सुनकर बड़ी प्रसन्नता हुई और उन्होंने कहा, वह शिरडी जाकर बाबा से प्रार्थना करेंगे कि शारीरिक लंगड़ेपन के बदले उनके चंचल मन को अपंग बनाकर परमानंद की प्राप्ति करा दे। कुछ दिनों पश्चात ही बम्बई विधानसभा के चुनाव में मत प्राप्त करने के संबंध में काका साहेब दीक्षित अहमदनगर गए और सरकार काका साहेब मिरीकर के यहाँ ठहरे। श्री बाला साहेब मिरीकर, जो कि कोपरगांव के मामलदार तथा काका साहेब मिरीकर के सुपुत्र थे, वह भी इसी समय अश्व प्रदर्शनी देखने हेतु अहमदनगर पधारे थे। चुनाव का कार्य समाप्त होने के पश्चात काका साहेब दीक्षित शिरडी जाना चाहते थे। यहाँ पिता और पुत्र दोनों ही घर में विचार कर रहे थे कि काका साहेब के साथ भेजने के लिए कौन सा व्यक्ति उपयुक्त होगा। तब दूसरी ओर बाबा अलग ही ढंग से उन्हें अपने पास बुलाने का प्रबंध कर रहे थे। श्यामा के पास एक तार आया कि उनकी सास की हालत अधिक शोचनीय है और उन्हें देखने में शीघ्र अहमदनगर आए। बाबा से अनुमति प्राप्त कर श्यामा ने जा वहाँ जाकर अपनी सास को देखा, जिनकी स्थिति में अब पर्याप्त सुधार हो चुका था। प्रदर्शनी को जाते समय नाना साहेब पानसे और अप्पा साहेब गद्रे की दृष्टि अचानक श्यामा पर पड़ी। उन्होंने श्यामा से मिरीकर के घर जाकर काका साहेब दीक्षित से भेंट करने तथा उन्हें अपने साथ शिरडी ले जाने को कहा।
उन्होंने श्यामा के आगमन की सूचना काका साहेब दीक्षित और मिरीकर को भी दी। संध्या समय श्यामा मिरीकर के घर आया। मिरीकर ने उनका काका साहेब दीक्षित से परिचय करा दिया। ऐसा निश्चित हुआ कि काका साहेब दीक्षित उनके साथ रात दस बजे वाली गाड़ी से कोपर गांव को रवाना होंगे। इस निश्चय के बाद ही एक विचित्र घटना हुई। बाला साहेब मिरीकर ने बाबा के एक बड़े चित्र पर पर्दा हटाकर काका साहेब दीक्षित को उनके दर्शन कराए तो उन्हें यह देखकर आश्चर्य हुआ कि जिनके दर्शनार्थ मैं शिरडी जाने वाला हूँ, वह इस चित्र रूप में मेरे स्वागत हेतु यहाँ विराजमान है। तब अत्यंत द्रवित होकर वे बाबा की वंदना करने लगे। यह चित्र मेघा का था और कांच लगाने के लिए मिरीकर के पास आया था। दूसरा कांच लगवाकर उसे काका साहेब दीक्षित तथा श्यामा के हाथ वापस शिरडी भेजने का प्रबंध किया गया। दस बजे से पहले ही स्टेशन पर पहुंचकर उन्होंने द्वितीय श्रेणी का टिकट ले लिया। जब गाड़ी स्टेशन पर आई तो द्वितीय श्रेणी का डिब्बा खचाखच भरा हुआ था। उसमें बैठने का तिल मात्र भी स्थान न था। भाग्यवश गार्ड साहिब काका साहेब दीक्षित की पहचान के निकले और उन्होंने इन दोनों को प्रथम श्रेणी के डिब्बे में बैठा दिया। इस प्रकार सुविधा पूर्वक यात्रा करते हुए वह कोपरगांव स्टेशन पर उतरे। स्टेशन पर ही शिरडी के जाने वाले नाना साहेब चंदोरकर को देखकर उनके हर्ष का पारावार न रहा। शिरडी पहुंचकर उन्होंने मस्जिद में जाकर बाबा के दर्शन किए। तब बाबा कहने लगे, मेरी बड़ी देर से तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा था। श्यामा को मैंने ही तुम्हें लाने के लिए भेजा है। इसके पश्चात काका साहब ने अनेक वर्ष बाबा के सानिध्य में व्यतीत किए। उन्होंने शिरडी में एक बड़ा वाड़ा बनवाया जो उनका प्राय स्थायी घर हो गया। उन्हें बाबा से जो अनुभव प्राप्त हुआ वह सब स्थानाभाव के कारण यहीं नहीं दिए जा रहे हैं। वह श्री साई लीला पत्रिका के विशेषांक में आपको मिल सकते हैं। उनके केवल एक दो अनुभव लिखकर हम ये कथा समाप्त करते हैं। बाबा ने उन्हें आश्वासन दिया कि अंत समय आने पर बाबा उन्हें विमान में ले जाएंगे, जो सत्य निकला। तारीख पाँच जुलाई को 1926 में हेमाडपंत के साथ रेल यात्रा कर रहे थे। दोनों ने Sai baba के विषय में बातें हो रही थी। वह श्री Sai baba के ध्यान में अधिक तल्लीन हो गए। तभी अचानक उनकी गर्दन हेमाडपंत के कंधे से जा गिरी और उन्होंने बिना किसी कष्ट तथा घबराहट के अपनी अंतिम सांस छोड़ दी। स्वामी। अब हम द्वितीय कथा पर आते हैं, जिसमें स्पष्ट होता है कि संत परस्पर एक दूसरे को किस प्रकार भातृवत प्रेम किया करते हैं। एक बार श्री वासुदेवानंद सरस्वती श्री टेम्बे स्वामी के नाम से प्रसिद्ध हैं, ने गोदावरी के तीर पर राजमहेंद्री में आकर डेरा डाला। वे भगवान दत्तात्रेय के कर्मकांडी ज्ञानी और योगी भक्त थे। नांदेड़ के एक वकील अपने मित्रों के साथ उनसे भेंट करने आए और वार्तालाप करते करते श्री Sai baba के चर्चा निकल पड़ी। बाबा का नाम सुनकर स्वामी जी ने भी करबद्ध प्रणाम किया और पुंडली कराव के को एक श्रीफल देकर उनसे कहा कि तुम जाकर मेरे भ्राता श्री साई को प्रणाम करना और मुझे ना बिसरे तथा सदैव मुझ पर कृपा दृष्टि रखे। उन्होंने यह भी बतलाया कि एक स्वामी दूसरे को प्रणाम नहीं करता, परंतु यह विशेष रूप से ऐसा किया गया है। श्री पुंडलिकर राव ने श्रीफल लेकर कहा कि मैं इसे बाबा को दे दूँगा और आपका संदेश भी कह दूँगा। एक मास के पश्चात पुंडलिक राव अन्य मित्रों सहित श्रीफल लेकर शिरडी में रवाना हुए। जब वह मनमाड़ पहुँचे तो प्यास लगने के कारण एक नाले पर पानी पी गए, पीने गए। खाली पेट पानी नहीं पीना चाहिए सोचकर उन्होंने चिवड़ा खाने को निकाला, जो खाने में बहुत अधिक तीखा सा प्रतीत हुआ। उसका तीखापन कम करने के लिए किसी ने नारियल फोड़कर उसमें खोपरा मिला दिया और इस तरह उन्होंने लोगों ने चिवड़ा स्वादिष्ट बनाकर खाया। अभाग्यवश जो नारियल उनके हाथ से फूटा वह ही था जो स्वामी जी ने पुंडलिक राव को भेंट करने को दिया था। शिरडी के समीप पहुँचने पर उन्होंने नारियल की स्मृति हो आई। उन्होंने ये जानकर बड़ा दुख हुआ कि भेंट स्वरूप दिए जाने वाला नारियल ही फोड़ दिया गया है। डरते डरते हुए कांपते हुए शिरडी पहुँचे और वहाँ जाकर उन्होंने बाबा के दर्शन किए। बाबा को तो यहाँ नारियल के संबंध में स्वामी से बेतार का तार प्राप्त हो चुका था, इसलिए उन्होंने पहले ही पुंडलिक राव से प्रश्न किया, मेरे भाई की भेजी हुई वस्तु लाओ। उन्होंने बाबा के चरण पकड़कर अपना अपराध स्वीकार करते हुए अपनी चूक के लिए क्षमा याचना मांगी। वह उसके बदले दूसरा नारियल देने को तैयार थे, परंतु बाबा तो ये कहते हैं कि उसे अस्वीकार कर दिया तो उस नारियल का मूल्य इस नारियल से कई गुना था और उसकी पूर्ति का साधारण नारियल से नहीं हो सकती। फिर भी वह बोला कि अब तुम कुछ चिंता न करो, मेरी ही इच्छा से यह नारियल तुम्हें दिया गया था तथा मार्ग में फोड़ा गया था। तुम स्वयं में कर्तापन की भावना क्यों लाते हो? कोई भी श्रेष्ठ व कनिष्ठ कर्म करते समय अपने को कर्ता न जानकर अभिमान तथा अहंकार से परे होकर ही कार्य करो, तभी तुम्हारी शीघ्रता से प्रगति होगी। कितना सुंदर था ये आध्यात्मिक उपदेश। श्री बालाराम धुरंधर वह पंढरपुर के भगवान विठोबा के भरम परम भक्त थे। सन 1912 में उन्होंने श्री Sai baba के दर्शनों का लाभ हुआ। छह मास पूर्व उनके भाई बाबूलाल और वामन राम ने शिरडी आकर बाबा के दर्शन किए थे और उन्होंने घर लौटकर अपने मधुर अनुभव श्री बालाराम व परिवार के साथ लोगों को सुनाए। तब लोगों ने शिरडी जाकर बाबा के दर्शन करने का निश्चय किया। यहाँ शिरडी में उनके पहुँचने से पूर्व बाबा ने स्पष्ट शब्दों में कह दिया था कि आज मेरे बहुत से दरबारी गण आ रहे हैं। अन्य लोगों द्वारा बाबा के उपरोक्त वचन सुनकर धुरंधर परिवार को महान आश्चर्य हुआ। उन्होंने अपनी यात्रा के संबंध में किसी को भी इससे पहले नहीं सूचना दी थी। सभी ने आकर बाबा को प्रणाम किया और बैठकर वार्तालाप करने लगे। बाबा ने अन्य लोगों को बतलाया कि यह मेरे दरबारी गण हैं जिनके संबंध में मैंने तुमसे पहले कहा था। श्री धुरंधर भ्राताओं से बोले कि मेरा और तुम्हारा परिचय साठ जन्मों पुराना है। सभी नम्र और सभ्य थे, इसलिए सब हाथ जोड़कर बैठे बैठे बाबा की ओर निहारते रहे। उनमें सब प्रकार के सात्विक भाव जैसे अश्रुपात, रोमांच, कंठावरोध आदि जागृत होने लगे। सबको बड़ी प्रसन्नता हुई। इसके पश्चात वे सब अपने निवास स्थान को गए और भोजन और थोड़ा विश्राम लेने के बाद मस्जिद में आकर बाबा के पाँव दबाने लगे। इस समय बाबा चिलम पी रहे थे। उन्होंने बालाराम को भी चिलम देकर एक फूंक लगाने को कहा। यद्यपि अभी तक उन्होंने कभी धूम्रपान नहीं किया था, फिर भी चिलम हाथ में लेकर बड़ी कठिनाई से उन्होंने एक फूंक लगाई और आदर पूर्वक बाबा को लौटा दी। बालाराम के लिए तो यह अनमोल घड़ी थी। वह छह वर्षों से श्वास रोग से पीड़ित थे, पर चिलम पीते ही रोग मुक्त हो गए। उन्हें फिर भी कभी ये कष्ट न हुआ। छह वर्षों के पश्चात उन्हें एक दिन पुनः श्वास रोग का दौरा आया। यह वही महापुण्य दिन था जब बाबा ने महासमाधि ली। वह गुरुवार के दिन शिरडी आए। भाग्यवश उसी रात्रि को उन्हें चावड़ी उत्सव देखने को अवसर मिला। आरती के समय बालाराम को चावड़ी में बाबा का मुखमंडल भगवान पांडुरंग सरीखा दिखाई दिया। दूसरे दिन काकड़ आरती के समय उन्हें बाबा के मुखमंडल की प्रभा पुनः अपने परम इष्ट भगवान पांडुरंग के सदृश दिखाई दी। श्री बालाराम धुरंधर ने मराठी में महाराष्ट्र के महान संत तुकाराम का जीवन चित्र लिखा है, परंतु खेद है कि पुस्तक प्रकाशित होने तक वह जीवित न रह सके। उनके बंधुओं ने इस पुस्तक को सन 1928 में प्रकाशित कराया। इस पुस्तक के प्रारंभ के पृष्ठ छः पर उनकी जीवनी से संबंधित एक परिच्छेद में उन शिरडी यात्रा का पूर्ण वर्णन किया गया है। ओम श्री गुरु सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय।